Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट Google Merchant Center. ठीक है, तो अगर आपको याद हो तो लास्ट लेसन में मैंने आपको बताया था कि अगर आप गूगल शॉपिंग एड्स रन करना चाहते हो तो you need to create a Google Merchant Center account, और जो भी आप Google Merchant Center अकाउंट बनाओगे वहां पे आपको अपने प्रोडक्ट्स की इंफॉर्मेशन अपलोड करनी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम Google Merchant Center अकाउंट बनाएंगे। तो मैं सिंपल गूगल पे गया और मैंने टाइप किया Google Merchant Center, सिंपल है ना। अब पहला जो रिजल्ट आया है merchant center, let's click this. ठीक है जी, और ऑप्शन आ रहा है गेट स्टार्टेड, तो कर दो get started. Set up your merchant center account, तो कर देते हैं। अब साइन अप करना है तो सबसे पहले आपको अपने बिजनेस कंट्री डालनी पड़ेगी, कहाँ की कंट्री है, कहाँ पे आप बिजनेस करना चाहते हो। तो हमें इंडिया, और, अ, डिस्प्ले नेम, तो मेरी वेबसाइट का नाम है डब्ल्यू पी कोर्स, तो मैं डब्ल्यू पी कोर्स लिख देता हूं। तो सबसे पहले कंट्री, और ये देन, अ, ये गूगल कुछ आपसे ऑप्शन मांग रहा है कि क्या आप गूगल के अपडेट्स वगैरह चाहते हो, तो चाहते हो तो येस कर दो। और, अ, अगर वो अपॉर्चुनिटीज वगैरह भेजे कि भैया ये कर लो या रिसर्च के लिए, तो इसको भी येस कर देते हैं, और टर्म्स एंड कंडीशंस को भी येस कर देते हैं, और इसको कर देते हैं कंटिन्यू। देन ये पूछ रहा है कि आप, अ, कहाँ कहाँ अपने प्रोडक्ट्स दिखाना चाहते हो, क्या आप खाली शॉपिंग एड्स पे रन करना चाहते हो, या क्या आप गूगल की जो बाकी, अ, ऑप्शन है, जैसे एक गूगल शॉपिंग चलाता है ना, अगर आप वहां भी चलाना चाहते हो, अपने प्रोडक्ट दिखाना चाहते हो, तो आप उसे भी चेक कर सकते हो। तो हम दोनों चेक कर देते हैं और कंटिन्यू कर देते हैं। ठीक है, डब्ल्यू पी कोर्स इंडिया, और करते हैं क्रिएट अकाउंट। ठीक है, बहुत ही सिंपल। ठीक है जी, अब यहाँ पे हम आ गए। अभी हमारी सेटिंग्स, अ, कंप्लीट नहीं हुई। एक बार आप, अ, बिजनेस information में जाओगे, आप यहाँ आए सेटिंग्स, देन बिजनेस information, आप जाओ बिजनेस information, और यहाँ पे आप अपने बिजनेस की डिटेल्स सबमिट कर सकते हो, राइट। तो अपने बिजनेस का एड्रेस वगैरह डाल सकते हो, क्या बिजनेस है आपका, अगर, अ, कोई भी सर्विस चाहिए हो, कस्टमर सर्विस के लिए कहाँ जाना है, तो वाली इंफॉर्मेशन यहाँ पे डाल सकते हो। यहाँ पे आपको देखो एक वेबसाइट का ऑप्शन आएगा, है ना। अब यहाँ पे आपको अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। ठीक है, तो ये रही मेरी वेबसाइट, इसको किया कॉपी और यहाँ पे हम अपने अपने वेबसाइट का यूआरएल डाला, ठीक है। अबाउट योर बिजनेस में मैंने कुछ नहीं डाला, आप ये इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हो। वेबसाइट वाला बहुत ही मैंडेटरी है करना, तो वेबसाइट का यूआरएल यहाँ डाला और देन मैंने किया इसको सेव। अभी आ रहा है देखो अनवेरीफाइड, है ना। अब हमें ये वेरीफाई करना है, हमें गूगल को बताना है कि भैया ये वेबसाइट मेरी ही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तीन ऑप्शन है, या मैं गूगल एनालिटिक्स अकाउंट के थ्रू कर सकता हूं, या टैग मैनेजर के थ्रू कर सकता हूं, या मैं डायरेक्टली कर सकता हूं। अभी मैंने ये एकदम नई इसके लिए आईडी बनाई है, तो मैंने अभी टैग मैनेजर एनालिटिक्स बनाया नहीं, तो मैं डायरेक्टली कर देता हूं। तो I have access to a server कर देता हूं और यहाँ पे ऑप्शन है देखो अपलोड एन एचटीएमएल फाइल, या फिर यहाँ पे आओगे तो एक ऑप्शन आ रहा है ऐड एन एचटीएमएल। अब यहाँ पे देखो एक टैग आ रहा है, ठीक है, और ये टैग हमें कहाँ डालना है, हेड सेक्शन। तो ये टैग पहले यहां से कर लो कॉपी, कॉपी किया, अपने वेबसाइट पे गए और अपीयरेंस पे गए और हम गए थीम एडिटर, ठीक है, अपीयरेंस पे गए और देन हम गए थीम एडिटर पे, थीम एडिटर पे गए और इधर आ जाओ, इधर जाओगे थीम हेडर और थोड़ा सा नीचे आओ, हेड सेक्शन है पहला, हेड के बाद ये पेस्ट कर दो और इसे कर दो यहां से अपडेट फाइल, ठीक है, फाइल अपडेटेड। वापस आओ, यहां से करो वेरीफाई यूआरएल, ठीक है, देखो वेरीफाई हो गया। अब देन ऑप्शन आ रहा है क्लेम यूआरएल, है ना, तो यहां से क्लेम कर लो यूआरएल को, देखो वेरीफाई भी हो गया, क्लेम भी हो गया, एकदम परफेक्ट, ठीक। अब देखो ब्रांडिंग, अब आपको अगर अपने कुछ कलर वलर डालने हैं, अपना लोगो, ये सारी चीजें आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। जो भी आपके वेबसाइट का मेन कलर है, आप जो भी ब्रांड कलर है आपका, वो कलर आप यहाँ डाल सकते हो। जो आपका लोगो है वो चाहो तो आप लोगो यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, राइट। मैं इसको छोड़ देता हूं, मैं जाता हूं वापस Google Merchant Center पे। ये देखो ये मैं कर चुका हूं, राइट। तो यहाँ पे अभी भी वो दिखा रहा है प्रॉब्लम, बट हमारा ये हो चुका है, तो ये थोड़ी देर में ये सही हो जाएगा, है ना। यहां से मैं इसको एक बार हार्ड रिफ्रेश कर देता हूं। हमारी वेबसाइट वेरीफाई हो चुकी है, गूगल में अभी आ नहीं रहा। अब देखो आ गया। अब आप आओ यहाँ पे प्रोडक्ट्स पे, ठीक है, प्रोडक्ट्स। अब अगर मैं प्रोडक्ट्स पे आऊं तो देखो यहाँ पे तीन ऑप्शन है। पहला है डायग्नोस्टिक, मतलब जो भी आपके प्रॉब्लम्स होगी वो यहाँ पे गूगल दिखा देगा। अभी दिखा रहे हैं ना no Google ads account link, तो हम वो काम भी करेंगे, ठीक है। देन ऑल प्रोडक्ट्स, जो भी आपने प्रोडक्ट यहाँ अपलोड किए हैं वो यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे। देन ऑप्शन है आपके पास फीड का, है ना। फीड मतलब आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन क्या कर सकते हो, अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी आपके वेबसाइट पे प्रोडक्ट्स हैं उसकी इंफॉर्मेशन हम यहां पे अपलोड कर सकते हैं। अब जैसे आप अगर फीड पे जाओगे और फीड पे जाके प्लस करोगे तो हम यहां से अपनी फीड बना सकते हैं। फीड इज आपके जितने प्रोडक्ट हैं उन सबकी इंफॉर्मेशन, राइट। तो इंडिया में हमें करना है, लैंग्वेज क्या है तो इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं और हम कर देते हैं कंटिन्यू। अब देखो आपकी जो फीड है, मतलब आपके जो प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन है वो गूगल तक पहुंचाने के चार तरीके हैं, ठीक है। पहला है गूगल शीट्स। आपको करना क्या है, गूगल शीट बनानी है। गूगल शीट के अंदर आपके पास जितने प्रोडक्ट हैं उनकी इंफॉर्मेशन आपको डालनी है और जैसे ही वो इंफॉर्मेशन आप गूगल शीट्स में डालोगे गूगल ऑटोमेटिकली वहां से सारी इंफॉर्मेशन फेच कर लेगा। देन है शेड्यूल फैच, ठीक है। आप डेटा फीड बना के वो यूआरएल गूगल में डाल सकते हो और यहां से आप क्या कर सकते हो, रेगुलरली उसको गूगल उसको फेच करता रहेगा। देन अपलोड, ठीक है, आप सीधे फाइल बनाओ और गूगल में सीधे मर्चेंट सेंटर में अपलोड कर सकते हो। या चौथा तरीका क्या है, आप कर सकते हो थ्रू एपीआईज। तो जो सबसे बेस्ट तरीका है ये काम करने का वो है गूगल शीट्स। अब आप पूछोगे कि ऐसा क्यों है भैया, गूगल शीट बेस्ट तरीका क्यों है? देखो जैसे मैंने आपको बताया था, अगर आप गूगल शॉपिंग कैंपेन रन कर रहे हो तो आप कीवर्ड्स का यूज नहीं कर सकते, राइट। तो गूगल सारी इंफॉर्मेशन कहां से लेता है? गूगल सारी इंफॉर्मेशन लेता है आपके नेम से और आपके डिस्क्रिप्शन से, है ना। जब आप गूगल शीट बनाते हो तो ये नेम और डिस्क्रिप्शन सारी चीजें आप गूगल में या गूगल शीट के अंदर डालते हो, है ना। तो नाम और डिस्क्रिप्शन आप इजीली क्या कर सकते हो, गूगल शीट्स में चेंज, कस्टमाइज अपने हिसाब से कर सकते हो, बार बार चेंजेस करके टेस्ट कर सकते हो। बाकी चीजों से वो काम करना थोड़ा सा मुश्किल है, राइट। तो हम प्रोडक्ट फीड बनाने के लिए क्या तरीका यूज करेंगे, गूगल शीट्स का तरीका यूज करेंगे, बाकी तरीके हम यूज नहीं करेंगे, ठीक है जी। तरीके कितने हैं? चार तरीके हैं, ठीक है। और गूगल मर्चेंट सेंटर से होता क्या है, तो गूगल मर्चेंट सेंटर में आप अपने सारे प्रोडक्ट्स की इंफॉर्मेशन डालते हो ताकि आप गूगल शॉपिंग एड्स रन कर सको, ठीक है। So that's it from today's lesson. कल के लेसन में हम अपना प्राइमरी फीड पहली बनाएंगे यूजिंग गूगल शीट्स, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.